आज मैं आपके साथ ब्रेकफास्ट की रेस्पी सेर करूंगे, यह भोती खाने में टेस्टी और हेल्दी रेस्पी है, और बनाना भी आसान है, तो चलिए फिर इसको हम बनाना सुरू करते हैं, तो यह रेस्पी आज हम बनाएंगे काले चने से, तो मैंने यहाँ पर चैनों को ले लिया है, इसको हम बारिक बारिक काट लेंगे, और इसमें डाल देंगे, तो यहाँ पर मैंने चार पांच हारी मेर्च ले लिया है, और इनको भी हम इसमें काट कर डाल देंगे, तो यहाँ पर थोड़ा सा हरादनिया ले लिया है, और उसको भी इसके अंदर हम काट कर अब इसमें हम डाल देंगे हाप चमस से कम अजवाई थोड़ी से इसमें हम डालेंगे हल्दी पोर्डर और थोड़ी से इसमें मैं लाल मेर्च पोर्डर भी डाल दूंगे अगर देखिए आपको थोड़ा तीका खाना पसंद नहीं तो यहां पर आप लाल मेर्च को अवैड क अब हाफ इसमें हम नीमू ले लेंगे और उसका रस इसके अंदर डाल देंगे निचोड कर इसके मैंने बीजी निकाल लिये है तो हाफ नीमू इसके अंदर मैंने निचोड कर डाल दिया है अब इसमें हम देखे डालेंगे पानी और पानी देखे ज्यादा नहीं डालेंगे थोड़ा से डालना है ताकि यह भीग जाए बस इतना ही हमें इसमें पानी डालना है तो यह देखे मैं अभी नहीं डाला है कि यह भीग जाए तो एक बार इसको हिला देंगे हम और इसको मैं मेंद के लिए रख दूंगी ताकि जो यह रख जाए तो दस मेंद के लिए और पाना है है तो देखे तोड़ा सा और पानी में इस परतन को दोकर बस इसके अंदर डाल दूंगी ज़्यादा नहीं डाला है तोड़ा सा मैंने बर्तन को दोकर डाला अब मिक्सका जार लगा कर इसको हम पीस लेगे बिलकुल मैंने इसका समूध सा पेस्ट बनाकर तयार कर लिए देखिए बिलकुल समूध सा इसका हमने पेस्ट बनाया यह देखिए तो यहां पर हमारा पेस्टा भी यहां रेडी हो चुका है तो यहां मैंने एक बरतन लिया है उसमें इसको हम निकाल लेंगे तो यह देखिए तो ज्यादा इसको हमें गाड़ा भी नहीं रखना और ज्यादा पतला भी नहीं रखना है तो यह मैंने एक बरतन में निकाल लिया है तो अब इसमें हम डालेंगे बेकिंग सोडा अब चमच से हाफ है यह देखिए मैंने इसमें बेकिंग सोडा डाल दिया है अब बेकिंग सोडे को इसमें हम करेंगे मिक्स तो अच्छे से चमच से हमें इसको मिक्स कर देना है और अच्छे से फेट देना है ताकि इसे बेकिंग सोडा अच्छे से हमारे बैटर में मिक्स हो जाए तो अच्छे से इसको मैं फेट दूगी तो देखे अच्छे से मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है बैटर के अंदर सोड़े को ये देखें अब हमारा ये पेश्ट देखिए ने तो पतला है और ने ही घाड़ा है तो ये अब यहां पर हमारा पेश्ट बनकर रैडी हो गया है तो दूजरी तर मैंने गैस पर त है वो इसके उपर हम डाल देंगे और इसको हम इस पर फैला देंगे तो यह देखिए दोस्तों इसको मैंने इसके उपर फैला दिया है अच्छे से अब इसको हम पकने देंगे अच्छे से तो एक दो मिन्ट के लिए इसको हम पका लेंगे और देखिए मैंने गैस बिल्कुल यहां पर तेज का रखिये, तो मैं इसको फकने देते हूं, यह देखे दोस्तों यह अच्छे से पक चुका है, अब इसको हम उतार लेंगे, प्लट लेंगे, और यह देखे बिलकुल नहीं चिपकता यह देखे, अगर आपका चिपक रहा है, तो आप इसको इसके उपर थोड एक फैस्ट बन कर तैयार हो गया है और इसको हमें बनाने में कोई ज्यादा टाइम नहीं लगता अगर आपके पास चैनल बचे हुए है तो उससे भी आप यह टेस्टी से नस्ता बना सकते हो बहुत ही टेस्टी बनता है और एक दम हैल्दी रेस्पी है तो दोस्त आपको यह कैसी लगी जरूर कॉमेंट करके बताईए और अच्छी लगे तो ज्यादा शे ज्यादा लाइक कीजिए सेथ कीजिए और होमेड चैनल रेस्पी को प्रीज सस्काइब कीजिए तो आप भी जरूर इसको बना कर देखना बनाना भी आसान है और बन भी जलती जाती है तो आप जरूर बनाएए सुबह के ब्रैक्वास्ट में और इंजोई कीजिए